नमस्कार दोस्तों, DailyTechTuts चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको SMART TV के बारे में जानकारी देंगे। आपने आजकल सुना ही होगा, आजकल बहुत ज़्यादा SMART TVs का ट्रेंड है। ये SMART TV क्या है? जैसे आपका लैपटॉप और मोबाइल जो है इंटरनेट से कनेक्ट हो जाता है, वैसे ही आजकल के जो SMART TVs हैं वह इंटरनेट से कनेक्ट हो जाते हैं और आप अपना सारा कंटेंट एक लार्ज स्क्रीन में देख सकते हैं। इसके अलावा कई SMART TVs इनबिल्ट ऐप्स में आते हैं। जैसे कि हम फ़ोन के लिए Android Operating System use करते हैं, वैसे ही आजकल के SMART TVs में भी Android Operating System आता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको काफ़ी विस्तार से SMART TV के बारे में बताएंगे और इससे जुड़ी और भी आपको जानकारी देंगे कि इसमें कौन-कौन से Operating System है। तो आइए जानते हैं SMART TV है क्या। देखिए, SMART TV क्या होता है कि वो इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट हो जाता है, या तो वाईफाई से या फिर लैन से। लैन यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क, जो आपकी वायर्ड इंटरनेट होता है। कुछ SMART TV जो होते हैं इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं कि जिनमें एक इनबिल्ट ऐप्स होती हैं, यानी कि Operating System होती है। आइए हम जानते हैं कि SMART TV लेने का आपको क्या फ़ायदा है। सबसे पहले हम आपको बता चुके हैं कि वह आप इंटरनेट से कनेक्ट कर सकते हैं और सारा का सारा जो कंटेंट है आप अपने TV के बड़े स्क्रीन पे देख सकते हैं। आप जितनी भी मूवीज़ हैं, गेम्स हैं या on demand videos हैं, वह भी आप अपने TV के स्क्रीन पे देख सकते हैं। आपके फ़ोन में जितनी भी फ़ोटोज़ हैं, वीडियोज़ हैं या फिर कोई गेम्स हैं, वह भी आप TV के बड़े स्क्रीन में देख सकते हैं। इवन आप अपने SMART TV पे सोशल मीडिया यानी कि जैसे Facebook हो गया या Twitter हो गया और जो भी आप बाकी इंटरनेट की सर्फिंग करते हैं वह भी आप SMART TV पे कर सकते हैं, जैसे बिल्कुल अपने मोबाइल और लैपटॉप पे करते हैं। देखिए, आज हम आपको बताएंगे कि आपको किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है जब भी आप SMART TV बाय कर रहे हो। सबसे पहले आपको देखना है कि उसमें Operating System कौन सा है। Operating System का मतलब है जैसे एंड्रॉयड हो गया, हम मोस्टली अपने फ़ोन्स में एंड्रॉयड या फिर iOS यानी कि आईफोन Operating System use करते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि TV में कौन-कौन से Operating System होते हैं इस वीडियो में आगे। दूसरी बात का आपको ध्यान रखना है रैम और Storage. ये आप जैसे जानते ही होंगे रैंडम एक्सेस मेमोरी और Storage कितनी है। ये भी अलग-अलग, जैसे हमारी मोबाइल की Storage और रैम अलग-अलग आती है, वैसे ही TV में भी रैम और Storage अलग-अलग आती है। इसके अलावा आपको देखना है phone mirror, mirroring and casting और रिमोट और नेविगेशन, इनके बारे में आपको आगे हम डिटेल में बताएंगे। सबसे पहले आइए हम जानते हैं Operating System और इंटरफेस के बारे में। Operating System डिटरमिन करता है, यानी कि आपका जो भी Operating System है उससे आप पता, उस पर डिपेंड करता है कि आप कौन सी ऐप्स यूज़ कर सकते हैं या फिर डाउनलोड कर सकते हैं अपने TV पे।
देखिए, कुछ टीवीज़ आजकल आ रहे हैं Google Certified Android TVs. जैसे आप जानते हैं, जो Android Operating System हम फ़ोन पे यूज़ करते हैं वह गूगल कंपनी की तरफ से है। तो कुछ गूगल ने टीवीज़ को ऐसा सर्टिफाई कर दिया है जिनको हम बोलते हैं Android TVs. ये गूगल की तरफ से अलग से सर्टिफाइड होते हैं। कुछ टीवीज़ ऐसे होते हैं जो कि Android based smart TVs होते हैं, यानी कि जो उनका Operating System है वो होता है एंड्रॉयड, मगर वो गूगल की तरफ से सर्टिफाई नहीं किए जाते। कुछ ऐसे भी टीवीज़ आए हैं जिनका एक अपना ही Operating System है, वो एंड्रॉयड पे काम नहीं करते, बल्कि कंपनी ने एक उनका अपना ही Operating System क्रिएट किया हुआ है। अगर आप एलजी का SMART TV खरीदते हैं तो उसमें एलजी का वेब Operating System आता है, और अगर आप सैमसंग का SMART TV खरीदते हैं उसमें सैमसंग का Tizen Operating System आता है। तो इन बातों का आप ध्यान रखिए कि आपको कौन सा Operating System लेना है। आपको गूगल का सर्टिफाइड लेना है या Android बेस्ड लेना है या फिर जिन टीवीज़ का अपना Operating System है वो लेना है। Google Certified जो Android TV है उसका फ़ायदा ये है कि जितने भी गूगल प्ले स्टोर पे ऐप्स हैं आप उन सभी को अपने TV पे नेविगेट और यूज़ कर सकते हैं डाउनलोड करके। Android based smart TVs थोड़ा एक नीचे होते हैं Google Certified से। इसमें आप काफ़ी Android बेस्ड कर सकते हैं यूज़ ऐप्स और उसका अपना इंटरफेस और सॉफ्टवेयर लेयर्स भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये सर्टिफाइड नहीं होते एंड्रॉयड से। और जो इनका प्री लोडेड ऐप्स हैं, यानी कि पहले से लोड की हुई जो ऐप्स होती हैं TV पे, वो कंपैरेटिवली काफ़ी कम होती हैं। फिर आते हैं जो उनके अपने Operating System हैं। जैसे हमने आपको पहले ही बताया था, सैमसंग का अपना Tizen Operating System है और एलजी का अपना वेब Operating System है। इसमें भी आप काफ़ी सारी ऐप्स प्री लोडेड भी होती हैं और आप कुछ बाकी डाउनलोड भी कर सकते हैं। एक आपको प्रो टिप देते हैं, यानी कि आपको एक अच्छी सी हम टिप देते हैं। अगर आपको मूवीज़ और शोज़ स्ट्रीम करने हैं, यानी कि जैसे Amazon Prime, NetFlix या Hotstar या YouTube से, आप देख लीजिए कि जो भी आप TV यूज़ कर रहे हैं उन पे Amazon Prime Video, Netflix, Hotstar या YouTube या कोई भी और वीडियो ऐप है वो प्री लोडेड हो, ताकि आपको दोबारा डाउनलोड करने की ज़रूरत ना पड़े। आइए अब हम जानते हैं रैम और Storage के बारे में। जैसे आपको पता है कि रैम पे स्पीड डिपेंड करती है, तो जितनी ज़्यादा रैम होगी उतना ज़्यादा लैग फ्री एक्सपीरियंस होगा, यानी कि स्मूथ एक्सपीरियंस होगा। मोस्टली दो जी बी की रैम हमें इनफ होनी चाहिए। अब आती है इंटरनल मेमोरी। मोस्टली आठ जी बी की Storage होती है ऐप्स के लिए। जितनी ज़्यादा Storage होगी उतना ज़्यादा कंटेंट और ऐप्स आप अपने TV पे स्टोर कर सकते हैं। आगे हम जानते हैं फ़ोन मिररिंग और कास्टिंग के लिए। फ़ोन मिररिंग का आपको मोस्टली मतलब पता होगा दोस्तों। कास्ट और duplicate the screen of your phone on the TV screen, यानी कि जो भी आपकी अभी स्क्रीन पे खुली हुई चीज़ है वो सीधी की सीधी आप अपने TV पे कास्ट कर सकते हैं। इससे क्या होता है, आपके फ़ोन में जो भी फोटोग्राफ्स हैं या वीडियोस हैं वो डायरेक्टली आप अपने TV पे देख सकते हैं।
एक तरह का मतलब हो जाता है कि ये एक इनबिल्ट TV में है और आप अपनी जो मिररिंग ऐप है वो ऐप स्टोर ऑफ अपने जो TV का ऐप स्टोर है उससे मिररिंग ऐप को डाउनलोड कीजिए और उसके बाद आप अपने फ़ोन की कास्टिंग या डुप्लीकेट अपने स्क्रीन पे कर सकते हैं। उसके बाद आइए देखते हैं रिमोट एंड नेविगेशन का। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि रिमोट हम काफ़ी ऑफन तकरीबन हमारे हाथ में ही रहता है जब हम TV को यूज़ करते हैं। तो आप देखिए कि जो रिमोट है वो ईजी टू यूज़ हो ताकि उसका आपको प्रॉब्लम ना हो बाद में यूज़ करने का। कुछ रिमोट्स वॉइस कंट्रोल से भी आते हैं, यानी कि आप बोल के भी अपना सर्च कर सकते हैं कंटेंट या फिर ऐप्स को ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आपको बताएंगे हम एयर माउस और एयर रिमोट के बारे में। इससे क्या होगा, आपको सिंपली जो रिमोट है उसको पॉइंट करना होगा TV पे जहाँ भी आपको ऐप को जाना है और विदाउट एनी कनेक्शन या विद एयर ही ये आपका कर्सर वहाँ पे मूव कर जाएगा। कुछ ऐसे भी हैं TV जो आपके TV को अपने मोबाइल से कंट्रोल करने की फीचर्स हैं, यानी कि अगर आपको ट्रेडिशनल रिमोट नहीं यूज़ करना जो TV के साथ आता है, आप अपने मोबाइल को भी रिमोट बना सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं और अपना TV अपने मोबाइल से ऑपरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था, हमने आपको बताया क्या-क्या आपको चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए जब आप SMART TV खरीद रहे हैं। इसमें जो चार हमारे मेन पॉइंट्स थे, आशा करते हैं कि आपको ये क्लियर हो गए हों। तो कृपया ध्यान में रखिए जो जो पॉइंट्स हमने बताए हैं SMART TV खरीदते समय। आशा करते हैं कि आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। कृपया हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।